सत्ताधारी दल की पुलिस और सी बी आई से विश्वास उठ गया है। तो जब संविधान बेड़ियों में हो अपराधियों की, कानून जीप के टायर के नीचे हो, न्यायपालिका का पुलिस और सी बी आई से विश्वास उठने लगे तो देश में अराजकता फैलेगी या नहीं, सवाल यह है। देश की कानून व्यवस्था का रखवाला कौन है? देश का गृह मंत्री। और देश के गृह गृह राज्य मंत्री का बेटा ही जब अपराधी हो और पुलिस उससे पुलिस के दामाद जैसा व्यवहार करे, वो शासन और प्रशासन का दामाद बन जाए, पुलिस के दामाद जैसा उससे व्यवहार हो, तो अपराधियों को पकड़ेगा कौन और संविधान और कानून लागू करेगा कौन? सवाल यह है। देश के गृह राज्य मंत्री हैं टीनी महोदय, अजय टेनी, और इन अजय टेनी महोदय जो हैं, इनका बेटा हत्या का आरोपी है। और उत्तर प्रदेश की पुलिस क्या कर रही है? उत्तर प्रदेश की पुलिस उसे दामाद बनाकर नोटिस थमा रही है कि आपसे हाथ जोड़कर विनती है हत्या के आरोपी महोदय, आप आइए और हो सके तो तकलीफ लेकर पुलिस स्टेशन में तशरीफ ले आइए। ये सब जानते हैं कि लखीमपुर खीरी में फायरिंग भी हुई और फायरिंग से भी हत्या हुई, पर देश की सरकार उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट में जाकर कहती है खोल तो बरामद हुए हैं, हो सकता है निशाना ठीक ना लगा हो। यह मैं नहीं कह रहा, यह देश की सरकार ने आज देश की सुप्रीम कोर्ट में कहा कि फायरिंग के खोल तो मौके से बरामद हुए हैं, हो सकता है निशाना ठीक ना लगा हो किसानों की हत्या के मामले में, किसानों पर हत्या का। दोस्तों, ये कैसा देश बन गया है। और एक और संयोग है या प्रयोग, ये तो मोदी जी बताएंगे, पर जरूर देखिए कि बेटा हत्या का मुलजिम और बाप हत्या का आरोपी।
मैं किसी अपराधी की बात नहीं कर रहा, दाऊद इब्राहिम की या किसी और की। मैं इस देश के गृह मंत्रालय में बैठे आज भी जो साउथ नॉर्थ ब्लॉक में बैठे लोग हैं उनकी बात कर रहा हूं। बेटा हत्या का मुलजिम, बाप हत्या का आरोपी, और मोदी जी ने ऐसे व्यक्ति को देश का गृह राज्य मंत्री बना रखा है, तो कानून और संविधान की रक्षा कौन करेगा? और बेटे को छोड़िए, लखीमपुर खीरी वाले को, बाप सीधे सीधे धमकी देता है कि जब मैं देश का गृह राज्य मंत्री भी नहीं था, मतलब कि उस समय भी बहुत बड़ा गुंडा था और अब तो कानूनी गुंडा बन गया हूं। और कहीं ना कहीं इलाहाबाद हाईकोर्ट भी संदेह के घेरे में है। मैं बहुत जिम्मेवारी से कहता हूं, मुझे पता है आप कहेंगे यह अवमानना का मामला है। दोस्तों, मैं तीन कागज आपको भेज रहा हूं। पहला कागज, ये वो हत्या का मुकदमा है जिस पर अपील दायर हुई इलाहाबाद हाई कोर्ट में। ये वो कागज है हाई कोर्ट का। मैं इस पे आपका ध्यान आकर्षित करूंगा। Criminal appeal one six two four of दो हज़ार चार, स्टेट ऑफ यू पी बनाम Ajay Mishra Teni and others, date of filing उन्नीस छह दो हज़ार चार, लास्ट लिस्टेड पच्चीस फरवरी दो हज़ार बीस। दो हज़ार चार के बाद मामला दो हज़ार बीस में पच्चीस फरवरी को लिस्ट हुआ था। दोस्तों, आप बताइए, आपके दर्शक बताएं, इस देश का हर वो नागरिक जो देश के कानून को मानता है वो बताए, अगर देश के गृह राज्य मंत्री पर दो हज़ार चार से दो हज़ार बीस के बीच में कितने साल हुए? पंद्रह साल, नहीं सत्रह, सत्रह साल, सत्रह साल तक अगर मुकदमा हत्या का लंबित रहेगा तो इस देश में कानून कैसे चलेगा? और देखिए, ये अदालत का बारह मार्च दो हज़ार अठारह का ऑर्डर है, मैं आपको भेज रहा हूं, इलाहाबाद हाई कोर्ट का। केस का नाम है वही state of U P versus Ajay Kumar Teni and others. इसमें अजय कुमार टीनी पर हत्या का आरोप चलेगा या नहीं, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बारह मार्च दो हज़ार अठारह को यह फैसला आरक्षित रखा था, रिजर्व रखा था। आज क्या तारीख है? आठ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस।